बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल vlearnmh। तो जैसा कि आपने मेरे थंबनेल से देख लिया होगा, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है how to remove background of an image. तो आज हम किसी भी इमेज का background रिमूव करेंगे MS Word में। इस MS Word में हमें background रिमूव करने का एक फ़ायदा ये है कि इसके लिए हमें इंटरनेट की ज़रूरत नहीं हो, जबकि हम जब ऑनलाइन कन्वर्ट करते हैं तो हमें इंटरनेट की ज़रूरत होती है और इसमें बहुत सी और दूसरी फैसिलिटीज़ भी मौजूद हैं। तो आइए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम इंसर्ट टैब में जाएंगे। यहाँ देखें आप एक पिक्चर का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, इसको क्लिक करें, दिस डिवाइस, और इसमें जो मैंने जो इमेज रखे हैं कोई भी एक इमेज मैं अपलोड कर लेता हूँ। ये इमेज मैंने अपलोड कर लिया। इसको रिसाइज़ कर लेते हैं, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि विजिबल हो जाए। इस पर अब आप जब इमेज पे क्लिक करेंगे तो ये एक टैब ओपन हो जाएगा ऊपर पिक्चर फॉर्मेट का। देखें इससे पहले नहीं था, जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे पिक्चर फॉर्मेट का टैब आ जाएगा। इस पर क्लिक करने के बाद ये देखें लिखा है remove background. Remove background को हम क्लिक करेंगे। जैसे हमने क्लिक किया तो देखें इसने पूरा शेडेड कर दिया एरिया। जो रिमूव होना है background वो इसने पिंक कलर में कर दिया। पहले इसके हम साइज सेट कर लेते हैं, इसको थोड़ा सा यहाँ से बड़ा कर लेते हैं। ये नीचे से भी कट रहा है, थोड़ा सा इसको यहाँ से भी इनलार्ज कर लेते हैं। ये हो गया। अब मुझे सिर्फ इसमें रैबिट चाहिए, अगर मुझे ये कैट नहीं चाहिए तो मैं इसको किस तरह से रिमूव करूँगा। इसमें दो हमारे पास ऑप्शन हैं, एक है mark, mark area to keep, जो हमें एरिया रखना हो, और दूसरा कौन सा है, वो एरिया हम मार्क करना है जो हमें रिमूव करना हो। तो हमें जो रिमूव करना है पहले हम उसको मार्क कर लेते हैं। इस पर क्लिक करेंगे। अब ये देखें एडिट के लिए एक पेंसिल साइन आ जाएगा और इस इमेज पे लाकर हम इस पर एक लाइन ड्रॉ करा देंगे। ये देखिए जैसे मैंने लाइन ड्रॉ कराई इसने इसको भी कलर कर दिया। अब ये भी हमारा background में चला गया। एक और ये देखें पार्ट रह गया इसका, इस पर भी हम पेंसिल जो है वो ड्रॉ कराते हैं लाइन। अब जैसे ही मैंने लाइन ड्रॉ कराई ये भी इमेज पे चला गया। अब इसके बाद ये देखें थोड़ा सा एरिया कट रहा है, इसको ज़रा सा हम बड़ा कर लेते हैं और इसके बाद हम करते हैं कीप चेंजेस। जैसे ही हमने कीप चेंजेस किया, आप देखें ये इमेज जो है इसका background गायब हो गया। अब ना सिर्फ इसका background इसमें से रिमूव हो गया, बल्कि जो हमें पिक्चर डिज़ायर थी सिर्फ हमने उस एरिया को रखा और बाकी एरिया हमने रिमूव कर दिया।
तो आपने देखा कि कितनी आसानी के साथ सिर्फ चंद मिनट में हमने background रिमूव कर दिया और इसके लिए हमें इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। अगर हम ये काम किसी ऑनलाइन टूल से करते तो हमें वहाँ पर इस तरह से इमेज और ये दो चीज़ें रिमूव करने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन आपने देखा कि वर्ड में ये बहुत ही आसान है और इसको आप बिल्कुल आसानी के साथ कर सकते हैं। अब इसका एक फ़ायदा और मैं आपको बताता हूँ। कोई भी हम यहाँ से कोई टेक्स्ट जनरेट कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर हम जाते हैं चैट जीपीटी पे, राइट जीपीटी करते हैं और हम यहाँ से एक कुछ टेक्स्ट जनरेट करा लेते हैं, कोई एक स्टोरी जनरेट करा लेते हैं। Generate a story of a rabbit and a cat, ये स्टोरी जनरेट कर लेते हैं। इसको स्टॉप कर लेते हैं, बहुत बड़ी हो गई है। इसको यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं, ये इतना ही काफ़ी है हमारे लिए। तो हम कॉपी करते हैं, वर्ड डॉक्यूमेंट में इसी में हम पेस्ट कर देते हैं नीचे। अब अगर मुझे इमेज इस पर ला रहा हूँ तो आप ये देखें पूरा ये जो हमारा टेक्स्ट है वो इस पर डिस्टर्ब हो रहा है। तो इसके लिए हम ये करेंगे, यहाँ से ऑप्शन पे जाएंगे, इसके सी मोर टेक्स्ट रैपिंग पे जाएंगे और इसमें से हम ऑप्शन ये सिलेक्ट कर लेंगे टाइट, ओके कर लेते हैं। अब ये देखिए आपका इमेज के मुताबिक ये खुद ही सेट हो जाएगा। इसमें एक काम हम और भी कर सकते हैं, इस पर आएँ दोबारा और रैप टेक्स्ट पे आएँ और यह है एडिट रैप पॉइंट्स, ये जो पॉइंट्स हैं इसको भी आप मूव कर सकते हैं। देखिए जहाँ जहाँ आपको जगह नज़र आ रही है, अब जगह बना ली तो और ये क्लोज हो जाएगा मैट्रिक्स में। ये देखिए इसको अगर हम यहाँ से इसके साथ ज्वाइन कर देते हैं तो आपको ज़्यादा वाज़ेह वाज़ेह नज़र आएगा। अब ये देखिए अपना इमेज बिल्कुल जहाँ भी आप इसको मूव करें ये उसके साथ खुद ही टेक्स्ट के साथ एडजस्ट हो जाएगा। अब remove background करके हम कोई भी इमेज अपने टेक्स्ट में इंसर्ट कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स ज़रूर मेंशन कीजिए। तो अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।